हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत आपके अपने यूट्यूब चैनल Rojgar with ITI में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो हमारी फिटर थ्योरी की जो क्लासेस चल रही थी उसमें आज हमारा यूनिट सेवन में जो ड्रिल एंड ड्रिलिंग मशीनें में जो हमारी ये तीसरी टॉपिक है, ठीक है। अगर आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो हमारी फिटर थ्योरी की जो क्लासेस स्टार्ट हुई हैं उसको आप लोग एक बार देख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारी जो क्लासेस चल रही हैं, यदि आप आईटीआई के स्टूडेंट हों या फिर आप cits entrance exam की तैयारी कर रहे हों या फिर आप आईटीआई से रिलेटेड किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हों तो उसके लिए ये वीडियोज काफ़ी लाभदायक होंगी, ठीक है। तो हमने पिछले क्लास में ड्रिल बिट के बारे में पढ़ा था, उसके टाइप एंगल जितने भी होते हैं उसके सब कुछ पढ़ लिया था। आज हम ड्रिल मशीन के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो ड्रिल मशीन क्या होती है? तो ड्रिल मशीन जो होती है इसके द्वारा हम लोग किसी जॉब में ड्रिलिंग कर सकते हैं, टैपिंग कर सकते हैं और बोरिंग कर सकते हैं, रीमिंग कर सकते हैं, यानी ड्रिल मशीन के द्वारा सभी संक्रियाएं हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं ड्रिल मशीन से रिलेटेड। ये जो हमारी ड्रिल मशीन है, क्या ड्रिल मशीन, तो ड्रिल मशीन में जो हमारा इसके जो टाइप हम पूरा देखेंगे कि कितने टाइप होते हैं ड्रिल मशीन में। तो हमारा पहला टाइप क्या है? Portable drill machine. Portable, portable मतलब इसको हम लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक लेकर जा सकते हैं। और एक दूसरा होता है stationary drilling machine. Stationary, stationary drilling machine जो होती है उसमें क्या करते हैं हम लोग, मशीन हमारी क्या होती है, फिक्स होती है, ठीक है। यानी इसमें हम लोग मशीन को ले जाते हैं, जब हमारा स्थिर रहता है और इसमें हमारा जब मशीन स्थिर रहती है और जॉब को लेकर जाते हैं। अंतर लिख लीजिए आप लोग। पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन में पहले ड्रिलिंग मशीन हमारी आती है हैंड ड्रिलिंग मशीन। कौन सी drilling machine? Hand drilling machine. Hand drilling machine से स्पष्ट पता चल रहा है इसको हम लोग किससे यूज करेंगे, हाथ के द्वारा यूज करेंगे। हैंड ड्रिलिंग मशीन को हाथ के द्वारा यूज करेंगे। और इसमें हमारा जो हम लोग छः एम एम व्यास का ड्रिल कर सकते हैं। तो ये हमारी हैंड ड्रिलिंग मशीन कुछ इस प्रकार आपके सामने दिख रही है। इसमें हमारा क्या लगा होगा, हैंडल। इसमें हमारा इस प्रकार हैंडल लगा होगा। आप लोगों को हैंडल बना दें हम। इस प्रकार हमारा क्या लगा होगा, हैंडल लगा होगा। और हैंडल की सहायता से हम लोग पकड़ लेंगे और ये जो हमारा ये लीवर है इसको हम लोग चलाएंगे। चलाने के बाद हमारा क्या होगा, ये स्पिंडल भी मूव करेगा और हमारी ड्रिलिंग होगी। तो इसमें एक क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम्स में हमेशा आता है, उसको आप लोग नोट कर लीजिए। इसमें कौन सा गियर होता है, इसमें कौन सा गियर होता है, इसमें हम नोट करवा दें आप लोगों को। इसमें हमारा वेबल गियर होता है, वेबल, इसमें हमारा वेबल गियर होता है। नोट करिए, इसमें हमारा वेबल गियर होता है। कैसे वेबल गियर होता है देखिए, यही जो हमारे गियर, ये देखिए साइड साइड है, क्या है, ये हमारा गियर है, और छोटा सा जो पिनियन होता है, इन सब हमारा वेबल गियर इसमें लगा होता है, ठीक है। और इसके द्वारा हम लोग छः एम एम तक ड्रिल कर सकते हैं। इसमें वेबल गियर लगा होता है। इसका यूज हम लोग कारपेंटरी शॉप में ज़्यादा करते हैं, लकड़ी के कार्यों के लिए जो बढ़ई उढ़ई होते हैं वो हमारे हैंड ड्रिलिंग मशीन का यूज करते हैं। आगे आइए, breast drilling machine. Breast drilling machine में अंतर क्या है, यह उससे थोड़ा भारी कार्यों के लिए यूज करेंगे। इसको हम लोग छाती के बल के द्वारा यूज करते हैं। यहीं पे हमारा इस प्रकार कुछ क्या लगा होता है, हैंडल होता है। इसमें हम लोग छाती पे क्या करते हैं, इससे फोर्स करते हैं और हम जो हमारा लीवर होता है उसको चलाते हैं, तो हमारी क्या होती है, ड्रिलिंग होती है, ठीक है, ब्रेस्ट ड्रिलिंग। इसमें हम लोग बारह एम एम साइज का ड्रिल कर सकते हैं, यह आप लोग नोट करिए। इसमें हम लोग बारह एम एम साइज का ड्रिल कर सकते हैं, ठीक है। उसमें जो नोट करने वाला पॉइंट था, इसमें बेबल गियर लगा होता है छः एम एम, इसमें बारह एम एम तक, ठीक है। इसको छाती के बल के द्वारा हम लोग फोर्स देते हैं, ठीक है, तो हमारी क्या होती है, ड्रिलिंग होती है। अगला आता है हमारा ratchet brace drilling machine. Ratchet brace यानी इससे जो क्वेश्चन बनने वाला है आपके एग्जाम में, रैचेट ब्रेस ड्रिलिंग मशीन की सैंक कैसी होती है, तो आपका क्या होती है, टेपर स्क्वायर में, taper square, taper square shank होती है। सैंक के बारे में आप लोगों को बताए ही होंगे। सैंक हमारी चार प्रकार की होती है। एक हमारी स्ट्रेट सैंक होती है, दूसरी हमारी टेपर सैंक होती है, तीसरी हमारी ratchet square shank square shank होती है, उसके बाद एक बिट सैंक भी आती है। तो हमारी जो रैचेट ब्रेस्ट ड्रिलिंग मशीन है, इसमें हमारी कौन सी सैंक है, टेपर स्क्वायर सैंक है, ठीक है। यह सैंक जो होती है टेपर स्क्वायर में बनी होती है और इसके द्वारा हम बारह दशमलव पाँच एम एम डाया का क्या कर सकते हैं, ड्रिल कर सकते हैं। इसमें एक क्वेश्चन बनता है, इसका यूज कहाँ करते हैं, यूज आप लोग नोट कर सकते हैं रेलवे की पटरियों में। नोट करिए, रेलवे की पटरियों में, रेलवे की पटरियों में हम लोग किसका यूज करते हैं, रैचेट ब्रेस्ट ड्रिलिंग मशीन का रेलवे की पटरियों में यूज करते हैं। इनके द्वारा बारह दशमलव पाँच एम एम का ड्रिल कर सकते हैं और इसकी जो सैंक होती है टेपर स्क्वायर में बनी होती है। यानी जितने आपके संभवतः एग्जाम्स में क्वेश्चन बन सकते हैं, हम यहाँ पे आप लोगों को नोट करवा रहे हैं। आगे आइए, आता है हमारा electric portable drilling machine. Electric portable यानी यह जो थी हमारी मशीनें, इनको हाथ के बल के द्वारा चला रहे थे। यह जो हमारी मशीन है यह किससे चलेगी, इलेक्ट्रिक के द्वारा चलेगी और इससे हम लोग अधिकतम 25 एम एम डाया का ड्रिल कर सकते हैं। यह दो प्रकार की आती है, पहला आती है हमारा लाइट ड्यूटी वाली, यह पहला क्या आती है, लाइट ड्यूटी। दूसरा क्या आती है, हैवी ड्यूटी। दूसरा क्या आती है? हैवी ड्यूटी आती है। तो जो लाइट ड्यूटी और हैवी ड्यूटी में आप लोगों को पूछता क्या है, इस कितने वोल्टेज पर चलाई जाती है। जो हमारी लाइट ड्यूटी होती है वो 110 से 220 वोल्ट पर क्या की जाती है, चलाई जाती है। और इसके द्वारा हम लोग 12 एम एम डाया का ड्रिल कर सकते हैं। यह इस कुछ प्रकार आप लोगों की ये ड्रिल दिख रही होगी। यह आप लोगों के घरों में या कहीं भी जब कोई बिजली का कार्य होता है तो यह यूज की जाती है, या कोई वायरिंग वायरिंग कहीं होती है। अधिकतर आप लोगों को यह देखे होंगे इस ड्रिल मशीन को आप लोग। तो जो लाइट ड्यूटी होती है 110 से बीस, 220 वोल्ट वाली, इसके द्वारा हम लोग 12 एम एम डाया का ड्रिल कर सकते हैं। जो हमारी हैवी ड्यूटी होती है वह 220 से 250 वोल्ट पे यूज करते हैं और इसके द्वारा हम लोग 25 एम एम तक ड्रिल कर सकते हैं। यानी कि हमारी इलेक्ट्रिक Portable drill machine जो है उसमें दो टाइप के ड्रिल मशीन आते हैं, एक लाइट ड्यूटी होता है, एक हैवी ड्यूटी होता है। लाइट ड्यूटी का जो वोल्ट होता है 110 से 220 वोल्ट होता है, जिसके द्वारा हम 12 एम एम तक ड्रिल कर सकते हैं। जो हैवी ड्यूटी होता है वो 220 से 250 वोल्ट होता है, इसके द्वारा हम लोग 25 एम एम का ड्रिल कर सकते हैं। आगे आइए, हमारा आता है न्यूमेटिक ड्रिल मशीन। कौन सी मशीन? Pneumatic drill machine. जो हमारी न्यूमेटिक ड्रिल मशीन होती है इसका यूज हम लोग वहाँ करते हैं जहाँ पे हमें विद्युत से खतरा होता है, यानी जो जिन कंपनियों में हमें विद्युत से खतरा होता है, यानी जहाँ पे पेट्रोल उत्पादन होता है या फिर ऐसे जहाँ पे हमें विद्युत से खतरा यानी आग लगने का डर होता है, वहाँ पे हम लोग न्यूमेटिक ड्रिल मशीन का यूज करते हैं। इनको हम लोग वायु के प्रेशर के द्वारा चलाते हैं। कैसे चलाते हैं? वायु के प्रेशर के द्वारा चलाते हैं। इनके द्वारा 10 एम एम तक ड्रिल कर सकते हैं। यानी जो हमारी पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीनें थीं, इससे आप लोगों के एग्जाम में जो क्वेश्चन बन सकते हैं हमने करा दिया। अब आते हैं हम स्टेनरी ड्रिलिंग मशीन, जो मशीनें आप लोगों की फिक्स होती हैं और हम अपने जॉब को मशीनों के पास ले जाकर ड्रिलिंग संक्रियाएँ करते हैं। तो आइए हम पहला हम देखते हैं हमारा क्या है, बेंच ड्रिलिंग मशीन। कौन सा है? Bench drilling machine. जो बेंच ड्रिलिंग मशीन होती है इसका हम लोग किसी बेंच पर या फिर वर्कशॉप में हम लोग फर्श पर इसको क्या करते हैं, फिक्स कर देते हैं। ठीक है, बेंच पर या वर्कशॉप पर फिक्स कर देते हैं और इसके द्वारा हम लोग बारह दशमलव पाँच एम एम तक ड्रिल कर सकते हैं। यानी इसके द्वारा जो स्पीड इसमें अधिक रखते हैं और हल्के कार्यों के लिए हम लोग इसका यूज करते हैं। बेंच ड्रिलिंग मशीन आप लोग समझ गए होंगे।
आगे आइए हमारा पिलर ड्रिलिंग मशीन। जो हमारी पिलर ड्रिलिंग मशीन होती है, यह अधिकतर आप लोगों की वर्कशॉप में देखने को मिलती है पिलर ड्रिलिंग मशीन। यह जो मशीन होती है, एक पिलर होता है इसका, जैसे मान लीजिए ये हमारी रेडियल ड्रिलिंग मशीन है, हमने एक रे, रेडियल ड्रिलिंग मशीन पर वर्क करके उसके एक एक पार्ट के बारे में हमने बताया है, प्रैक्टिकली दिखाया है और कैसे ड्रिल होता है सब कुछ लाइव आकर खुद बताया है, हमने प्रैक्टिकल करके दिखाया है। उसको एक लोग एक बार आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा उस वीडियो को, जिससे आप लोगों को ड्रिलिंग का जो टॉपिक है वो क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो पिलर ड्रिलिंग मशीन इस प्रकार एक पिलर होता है और पिलर पर ये हमारा वर्क टेबल होता है। यहीं पे पिलर पर क्या होता है, ये हमारा कुछ उसमें कुछ नहीं होगा, इधर से हमारा क्या होगा, एक स्पिंडल ये बॉडी होगा, इधर मोटर पीछे लगा होगा और इस पर हम लोग क्या करते हैं, वर्क टेबल पे क्या करते हैं, उसको वर्क टेबल पे इस तरह स्लॉट कटे होते हैं, इस पर हम लोग मशीन वाइस को क्या कर देते हैं, फिक्स कर देते हैं, मशीन वाइस को फिक्स कर देते हैं। और हमारा मशीन वाइस जो फिक्स कर देते हैं, जो वर्क टेबल होता है 360 डिग्री पर चारों तरफ क्या करता है, घूमता है। और इसमें रैक और पिनियन लगा होता है, रैक और पिनियन, इसमें क्या लगा होता है, रैक और पिनियन, नोट कर लीजिए, इसके पिलर में रैक और पिनियन लगा होता है, रैक और रैक और पिनियन लगा होता है, जिसके द्वारा हमारा ये जो वर्क टेबल है ऊपर नीचे क्या करता है, स्लाइड करता है और 360 डिग्री में भी घूमता है, ऊपर नीचे स्लाइड करता है। इसमें हमारा रैक और पिनियन लगा होता है। ठीक है, और इसमें एक क्वेश्चन बनता है, इसका यूज हम लोग क्या करते हैं, इसकी अपेक्षा भारी कार्यों के लिए हम लोग इसका यूज करेंगे। तो बेंच ड्रिलिंग मशीन में एक क्वेश्चन आप लोग और नोट कर लीजिए, इसमें हमारी स्टेप कोन पुल्ली लगी होती है। कौन सी पुल्ली, स्टेप कोन पुल्ली लगी होती है, जिस पर हम लोग वी बेल्ट का यूज करते हैं। जो वी बेल्ट का एंगल होता है साधारणतः 30 से 40 डिग्री रखा जाता है, और जो स्टेप कोन पुल्ली होती है वह विभिन्न गति प्राप्त करने के लिए प्रयोग की जाती है। ठीक है, और ये हमारा पिलर ड्रिलिंग मशीन पे आते हैं तो हमने बता दिया आप लोगों को, ये इसमें रैक और पिनियन लगा होता है, जिससे हमारा वर्क टेबल ऊपर नीचे स्लाइड करता है और वर्क टेबल पे हम लोग मशीन वाइस को टी बोल्ट की सहायता से क्लैंप कर देते हैं और उसके बाद अपने मशीन वाइस में अपने जाप को क्लैंप कर देते हैं। फिर उसके बाद मशीन को चालू करके स्पिंडल की सहायता से ड्रिल बिट को लगाकर अपनी ड्रिलिंग क्रिया करते हैं। ठीक है, इसके द्वारा 50 एम एम तक हम लोग क्या कर सकते हैं, ड्रिल कर सकते हैं। आगे आइए, हमारा आता है रेडियल ड्रिलिंग मशीन। क्या, रेडियल ड्रिलिंग मशीन। तो रेडियल ड्रिलिंग मशीन जो होती है, हमने इसका प्रैक्टिकली वीडियो अपलोड कर रखा है, उसको आप लोग एक बार देख सकते हैं। ठीक है, तो ये आपके सामने कुछ इस प्रकार रेडियल ड्रिलिंग मशीन क्या है, प्रदर्शित है।
इसके एक एक पार्ट के बारे में भी यहाँ पे भी देख लीजिए। सबसे पहले बता दें कि यह हमारा क्या है, पिलर है। ये हमारा पिलर है। पिलर में ये हमारा राकर आर्म है। यहाँ से यहाँ तक क्या है हमारा राकर आर्म है। और जो राकर आर्म के द्वारा इसकी हम लोग क्या लेते हैं, राकर आर्म की लंबाई से इस पिलर ड्रिलिंग मशीन की हम लोग साइज लेते हैं, ठीक है। पिलर ड्रिल मशीन के द्वारा छोटे से छोटे कार्यों से लेके बड़े से बड़े कार्यों को हम लोग करते हैं, ठीक है। इसमें जो देखिए यहाँ पे राकर आर्म हो गया, ये हमारा स्पिंडल हेड है। देखिए ये हमारा क्या है, स्पिंडल हेड है। यहाँ पे देखिए हमारा स्पिंडल है, ये हमारा फीड हैंड लीवर, इसके द्वारा हम लोग क्या करते हैं, इस फीड देते हैं, ठीक है। ये हमारी ड्रिल बिट लगी हुई है। तो देखिए सर्वप्रथम बता दें हम आप लोगों को, यहाँ पे जो एक लीवर लगा है, यहाँ पे क्या लगा है, एक लीवर लगा है। इसको जब हम लोग खोल देते हैं तो हमारा जो राकर आर्म है यह 360 डिग्री में क्या करता है, घूमता है, 360 डिग्री में घूमता है। अगर फिर हम यहाँ से एक लीवर लगा है, अगर इस लीवर को हम खोल दें, अगर इस लीवर को हम खोल दें तो हमारा ये क्या करता है, जब इस लीवर को खोल रहे तो सर्कुलर मोशन कर रहा था, जब इस लीवर को खोलेंगे तो जो हमारा स्पिंडल हेड है इसी राकर आर्म पे क्या करेगा, आगे पीछे स्लाइड करेगा, यानी लीनियर मोशन करेगा। इसी राकर आर्म पे लीनियर मोशन करेगा हमारा। इन दोनों लीवर को खोलकर हम अपने जॉब पर क्या कर लेते हैं, सेंटर जहाँ पे ड्रिलिंग करना होता है वहाँ पे अपने ड्रिल बिट को सेंटर पे रख देते हैं। फिर दोनों लीवर को क्या कर देते हैं, लॉक कर देते हैं। यहाँ पे जो लीवर लगा होता है इसको हम लोग स्पीड को कम या ज़्यादा करने के लिए यहाँ से स्पीड का एडजस्टमेंट लगा होता है। यहाँ पे इस, इस लीवर को जब खोल के ऊपर करेंगे तो हमारी स्पीड ज़्यादा होगी और नीचे करेंगे तो कम करते हैं। उसमें जो ये घुमाने के लिए एक हैंड, हैंड व्हील की तरह होता है, ठीक है, उससे हम लोग क्या करते हैं, स्पीड को कम ज़्यादा करते हैं, ठीक है। तो पिलर के बारे में जान लिए। ये हमारा देखिए यहाँ पे एक लीवर लगा है, इसके द्वारा हम पिलर की लंबाई को घटा बढ़ा सकते हैं, पिलर की लंबाई को घटा बढ़ा सकते हैं। ये हमारा बॉक्स एंगल प्लेट होता है या वर्क टेबल होता है, इसमें हम लोग टी बोल्ट की सहायता से अपने वर्क मशीन को क्लैंप कर देते हैं, फिर उसके बाद वर्क पीस को हम अपने कम क्लैंप करते हैं, ठीक है। और इसके द्वारा बहुत भारी अगर हमारा जॉब है, हम अगर वर्क पीस वर्क टेबल पर नहीं ला पा रहे हैं तो हमारा जॉब सरफेस पर ही होता है और अपने अपने रेडियल मशीन को 360 डिग्री में घुमा के और जहाँ चाहते हैं उसको हम लोग एडजस्ट करके हम जॉब के ड्रिलिंग कर सकते हैं, ठीक है। यानी भारी कार्यों के लिए हम लोग रेडियल ड्रिल मशीन का यूज करते हैं। इसका आप लोग वीडियो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। आगे आइए, हमारा आता है multi spindle drilling machine. Multi spindle, multi मतलब कई लोग आ गए हैं अब, स्पिंडल यानी कई स्पिंडल, यानी इसमें 4 से 48 स्पिंडल एक साथ प्रयोग किए जाते हैं और एक ही मोटर के द्वारा, लिख लीजिए, एक ही एक ही मोटर के द्वारा, एक ही मोटर से चार से अड़तालीस स्पिंडल चलाए जाते हैं और इसका यूज हम लोग करते हैं मास प्रोडक्शन में। इसको भी नोट करिए, मास प्रोडक्शन में इसका यूज हम लोग कहाँ करते हैं, मास प्रोडक्शन में। यानी मास प्रोडक्शन का कहने का मतलब हुआ कि हमें एक ही बार में कई जॉब हमारे हैं और उनकी वर्क क्या हो जाए, एक ही बार में हो जाए। हमारे अगर मान लीजिए अड़तालीस जॉब हैं, अड़तालीस जॉबों को हम एक ही वर्क टेबल पर रखेंगे। जो हमारी मल्टी स्पिंडल Drill machine है उस एक ही वर्क टेबल पे हम अड़तालीसों जॉब को रख देंगे और अड़तालीसों स्पिंडल में हम Drill बिट लगा देंगे। जब हम मशीन को ऑन करेंगे तो हमारे अड़तालीसों स्पिंडल चलने लगेंगे और हमारे अड़तालीसों जॉब पर ड्रिलिंग हो जाएगी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि इसका यूज हम लोग मास प्रोडक्शन में करेंगे और एक ही मोटर के द्वारा सभी स्पिंडल क्या करेंगे, चलेंगे। ठीक, क्लियर। आगे आइए, गैंग Drill machine. यह मशीन हमारी गैंग बना के चल रही है। कैसे गैंग बना रही है? यह तो अपने एक ही समूह के लोग के लिए थे, यानी एक ही स्पिंडल पे हम लोग एक ही प्रकार की Drill बिट यूज कर रहे थे, लेकिन इस पे हम लोग ड्रिलिंग भी करेंगे। गैंग कैसे बनाइए देखिए, मान लीजिए ये हमारा इसका स्पिंडल है, देखिए इसमें देखिए यहाँ पे स्पिंडल में पहले स्पिंडल में हम लोग Drill बिट को पकड़ लेंगे, दूसरे स्पिंडल में हम लोग रीमर को पकड़ लेंगे, तीसरे स्पिंडल में हम काउंटर सिंकिंग को पकड़ लेंगे, फिर काउंटर बोरिंग को पकड़ लेंगे, फिर टैपिंग को पकड़ लेंगे। यानी एक ही बार में, एक ही बार में एक से अधिक ऑपरेशन, यह एक ही ऑपरेशन हो रहा था लेकिन एक से अधिक ऑपरेशन इसमें हो रहे हैं। यानी ड्रिलिंग भी हो रही है, एक ड्रिलिंग भी होगी, उसके बाद रीमिंग हो जाएगी, फिर टैपिंग हो जाएगी, फिर चैम्फरिंग, जो कुछ करना होगा हमें, काउंटर बोरिंग, काउंटर सिंकिंग, जो क्रिया करनी होगी हम गैंग Drill machine में एक ही बार में कर लेंगे। और इसमें नोट करने वाला पॉइंट आप लोगों को बता दें हम लोग कि आप लोगों को नोट क्या करना है। नोट करने में सर्वप्रथम आप लोगों को नोट यह करना है कि इसमें दो से आठ स्पिंडल होते हैं। क्या होते हैं? दो से आठ स्पिंडल इसमें यूज किए जाते हैं। दो से आठ स्पिंडल, यानी एक स्पिंडल में हम लोग Drill बिट को पकड़ लेंगे, एक स्पिंडल में रीमिंग को पकड़ लेंगे, इस एक स्पिंडल में टैपिंग को, एक स्पिंडल में काउंटर सिंक टूल को, मतलब कई टूलों को हम लोग पकड़ लेंगे। और इसमें क्या होता है, अलग-अलग मोटर के द्वारा सभी हमारे जो स्पिंडल होते चलते हैं। इसमें अलग-अलग मोटर होगा, नोट करिए, इसमें क्या होगा, अलग-अलग मोटर। इसमें एक ही मोटर के द्वारा सभी स्पिंडल चल रहे थे, इसमें अलग-अलग मोटर के द्वारा कितने दो से आठ स्पिंडल जो होते हैं सभी स्पिंडल क्या करेंगे, अलग-अलग मोटर के द्वारा चलेंगे। और एक क्वेश्चन जो आप लोगों को एग्जाम्स में हमेशा पूछा जाता है, जो गैंग Drill machine में किस मशीन में क्रमिक संचालन होता है, तो आप लोग कह सकते हैं गैंग Drill machine में हमारा क्रमिक संचालन होगा।
क्या होगा? गैंग ड्रिलिंग मशीन में हमारा क्रमिक संचालन होगा। क्रमिक मतलब क्रम से, एक बार ड्रिलिंग हो रहा है, फिर रीमिंग हो रहा है, फिर टैपिंग हो रहा है, फिर बोरिंग हो रहा है, यानी एक क्रम से चल रहे हैं हम लोग। इसीलिए कह देंगे हम लोग कि गैंग ड्रिलिंग मशीन में हमारा क्रमिक संचालन हो रहा है। इस प्रकार ड्रिल मशीन से संबंधित जितना कुछ था हमने आप लोगों को यहाँ पे क्लियर कराया, और आपके एग्जाम्स में जो पूछा जाएगा वो हमने यहाँ पे क्या कर दिया, आपके सामने क्लियर करा दिया। अब हम अपने अगले क्लास में ड्रिलिंग संक्रियाएँ जो होती हैं और उसके बाद ड्रिलिंग के जो इस कैसा जॉब होगा तो स्पीड कम रखेंगे, ज़्यादा रखेंगे, क्या रखेंगे उसके बारे में जानेंगे, और फिर किस मेटल के लिए कैसा कूलेंट हमें यूज करना है उसके बारे में देखेंगे। ठीक है, तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को दोस्तों को शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे आगे की वीडियो हम आप लोगों को दे सकें। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।